देखो इनडायरेक्ट टैक्स है, पहली बात। कौन लगाता है? लिवाइड है ना? L E V I E D तो किसके थ्रू लगता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू भी लगता है और स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू भी लगता है। ये जो टैक्स है, टैक्स एक काइंड ऑफ़ इनकम होती है किसकी? गवर्नमेंट की। याद रखना, जैसे अपन जॉब करते हैं तो अपने को इनकम मिलती है है ना? तो वैसे ही गवर्नमेंट का जो इनकम है या जो रेवेन्यू है वो किससे होता है? टैक्स के थ्रू होता है। गवर्नमेंट रेवेन्यू बोलते हैं इसको या फिर इनकम बोलते हैं। इसी के बेस पे सिर्फ़ जीएसटी की बात नहीं कर रही हूँ मैं, ओवरऑल टैक्स की बात कर रही हूँ। टैक्स जितना आता है गवर्नमेंट को कलेक्शन इनकम होता है, उसी के बेस पे नेक्स्ट ईयर गवर्नमेंट बजट बनाती है जिसमें वो अपने एक्सपेंसेस बताती है। तो रेवेन्यू एक तरीके का इनकम है, सॉरी रेवेन्यू इनकम है, लेकिन जीएसटी से इनकम होना गवर्नमेंट की वो एक तरीका है। ऐसे एन नंबर ऑफ़ वेज है गवर्नमेंट के इनकम के क्रिएट करने की। दूसरी चीज, किस दिन इम्प्लीमेंट हुई थी? फ़र्स्ट जुलाई 2017 को। कौन सी गवर्नमेंट के थ्रू हुई थी? एनडीए लेड मोदी गवर्नमेंट। ये सारी चीजें आपको लिखनी है, एक एक चीज जो भी मैं बताते जा रही हूँ। नेक्स्ट क्या आएगा इसमें? पहले टैक्स लगती थी, एक सेल्स टैक्स लगती थी। सेल्स टैक्स भी दो तरीके की लगती थी, सेंट्रल सेल्स टैक्स और एक लगती थी स्टेट सेल्स टैक्स, दो तरीके की, है ना। फिर लगता था वैट, तो सेल्स टैक्स लगता था, वैट वैल्यू एडेड टैक्स। तो ये जितनी भी आ, सेल्स आ, क्या बोलते हैं टैक्स लगती थी उनको हटा के एक ही टैक्स को कर दिया, वो थी जीएसटी। तो sales tax, central sales tax, state sales tax, VAT tax है, वैट मतलब वैल्यू एडेड टैक्स, ऐसे मिला के कम से कम सत्रह टैक्सेस लगती थी। मतलब पूरे इंडिया में अलग अलग जगह पे अलग अलग लगती थी। तो सत्रह टाइप्स ऑफ़ टैक्सेस लगती थी, जिनको हटा के एक टैक्स लगा दिया। जब इसलिए बोलते थे हर स्टेट में अलग अलग नाम होता था टैक्स का, परसेंटेज अलग होता था, इसलिए वो ओवरऑल मिला के सत्रह टैक्सेस होती थी। तो इसलिए सबको हटाया और एक ही कर दिया, तो इसलिए बोलते हैं वन नेशन, एक देश है इसलिए one tax, one nation one tax. फिर चाहे साउथ इंडिया चले जाओ, नॉर्थ इंडिया चले जाओ, कहीं पे भी चले जाओ, टैक्स और टैक्स का रेट सेम रहेगा। कलेक्शन करने का जो प्रोसीजर है वो भी क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो ये था इसका सिंपल सा INTRODUCTION. अब नेक्स्ट इसमें देखो, जैसे एक वर्ड लिखा है मैंने central sales tax. Central sales tax कौन सा रहता है? हिंदी में बताएगा कोई? सेल्स टैक्स क्या होता है? पहले जो बायर्स होते थे, जो सेलर जो सेल करते थे, उस पे जो टैक्स लगता था। अब इसमें ना एक चीज सुनो, इंटर स्टेट, एक वर्ड है इंट्रा स्टेट, इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट, कोई बता सकता है क्या होगा ये?
मैम इंटर स्टेट मतलब जो अदर स्टेट से डील कर रहे हैं मतलब अदर स्टेट में बिजनेस चल रहा है जिनका।
इंटर स्टेट मतलब ऐसा ऐसा बताओगे?
हम दो स्टेट जैसे चलाता है कोई भी और इंटर स्टेट मतलब खुद ही के स्टेट में मतलब इंटर स्टेट।
जैसे ना कोई भी कंपनी है तो वो अपने अपने सर्विस को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में प्रोवाइड कर रही है तो उस पर जो टैक्स लगता है वो होगा।
और कोई अपने इनपुट्स देना चाहेंगे इस क्लास में, इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट में? तो इंटर स्टेट, दो स्टेट जब आपस में डील करेंगे तो अपन जब भी इंटर स्टेट की बात करेंगे तो उसमें एक स्टेट तो छत्तीसगढ़ होगा, क्योंकि अपन जितना भी पढ़ेंगे कैलकुलेशन सीजी के अकॉर्डिंग, तो अपने लिए इंटर स्टेट में पहला स्टेट सीजी होगा और दूसरा कोई भी हो सकता है जिसके साथ यहाँ का जो प्रोड्यूसर है या डिस्ट्रीब्यूटर है वो डील कर रहा है। दूसरी चीज क्या है, इंट्रा स्टेट में क्या होगा, छत्तीसगढ़ के ही अंदर के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं या गाँव हैं, जो जिले हैं या तहसील हैं, जो भी उनके बीच में जो ट्रांजेक्शन होगा। इसीलिए इन दोनों को मिला के एक वर्ड यूज हुआ, वो था डुअल जीएसटी। ड्यूअल जीएसटी, क्योंकि जो टैक्स कलेक्शन करने का जो प्रोसीजर होगा वो अलग-अलग होगा दोनों में, ठीक है। दूसरी चीज हम इसमें ये पढ़ेंगे कैस्केडिंग इफेक्ट, ये वर्ड सुना है कि जब सब गवर्नमेंट को बोल रहे थे कि ये बहुत हौच-पौच हो जाएगा, ऐसा टैक्स लगाना लोगों को समझने में दिक्कत होगी क्योंकि लोग ऑलरेडी एडजस्टेड हैं दूसरी चीजों से, तो गवर्नमेंट का हर बार एक ही आंसर आता था, कैस्केडिंग इफेक्ट। ये वाला वर्ड सुना था आप सबने, C A S C A cascading effect.
इसका मतलब होता है जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है, तो जीएसटी से क्या होगा, जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है वो हट जाएगा, सिर्फ एक ही बार टैक्स देनी है एक ही जगह पे। तो जब भी गवर्नमेंट को जिसने भी अपोज किया तो उसने सिर्फ एक पॉइंट को बेस बना के चला कि कैस्केडिंग इफेक्ट, कि पहले जो टैक्स पे टैक्स लगती थी उससे गुड्स का प्राइस क्या हो जाता था, बढ़ जाता था, लेकिन जीएसटी से क्या होगा, टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, एक ही बार टैक्स लगेगा एक ही गुड्स पे, तो वो आ, उससे क्या हो जाएगा, वो हट जाएगा। तो ये सबसे बड़ा फीचर था। तो देखो कैस्केडिंग इफेक्ट जो बोल रहा है वो कैसे बोल रहा है, एक सेकेंड ना, ये देखो, ये कैस्केडिंग इफेक्ट का एक एग्जाम्पल समझो। ये देखो, एक प्रोड्यूसर है, उसने एक गुड्स प्रोड्यूस किया, कॉस्ट ऑफ इनपुट था, देखो तो उसने समझो कुछ भी प्रोड्यूस किया तो वो कितना था, हंड्रेड रुपीज का उसने वैल्यू का एक गुड्स बना के दिया। तो पहले टैक्स जो रेट था, सेल्स टैक्स, उस पर कितना लगा उसका, टेन परसेंट लगाया उसने। तो जो सेलिंग प्राइस हो गई गुड्स की वो क्या हो गई, हंड्रेड प्लस टेन परसेंट जो उसने लगाया टेन रुपीज। तो देखो अब गुड्स का जो सेलिंग प्राइस है वो क्या हो गया, एक सौ दस, और इसमें जो टैक्स का बर्डन है वो कितना हो गया, दस रुपए लगा। यहाँ तक क्लियर है? अब Second stage पे देखो, जब वहां से जब समझो ये प्रोड्यूसर था, मैन्युफैक्चरर, उसने गुड्स दिया, अब ये बी, बी मतलब यहाँ पे होलसेलर की बात हो रही है, तो होलसेलर ने वो गुड्स कितने में लिया, एक सौ दस रुपए में।
Yes ma'am.
तो अब देखो वो एक सौ दस में तो बेचेगा नहीं, अपना प्रॉफिट ऐड करेगा। तो अब उसने गुड्स की प्राइस कितनी कर दी, डेढ़ सौ रुपए, यानी उसका इसके बीच में प्रॉफिट कितना है, चालीस रुपए। अब ये गुड्स की प्राइस हो गई वन फिफ्टी, फिर इस पे क्या लगा, टैक्स लगा टेन परसेंट। तो अब जो टैक्स लगा वन फिफ्टी पे टेन परसेंट लगेगा तो टैक्स कितना हो जाएगा, पंद्रह रुपए। तो जो गुड्स की प्राइस क्या हो गई, one sixty five. Same again wholesaler B से अब किसको देगा, सी, तो रिटेलर के पास आएगा। तो रिटेलर ने कितने में लिया उस गुड्स को, वन सिक्सटी फाइव, एक सौ पैंसठ में। तो अब उसने अपना प्रॉफिट ऐड किया, अपने एक्सपेंसेस ऐड किए, तो वो प्रोडक्ट का कॉस्ट हो गया दो सौ रुपए।
और इस पे फिर टेन परसेंट टैक्स लगा तो यहाँ पे जो टैक्स का बर्डन आया कितना लगा? बीस रुपए। ये देखो 220 तो वो कितने में अब कंज्यूमर के पास जाएगा? 220 आउटपुट जो वैल्यू था उस पे देखो स्टार्ट कहाँ से हुआ था? सौ रुपए से। एट the end कहाँ आके पहुँचा? 220 रुपए। तो यहाँ पे टैक्स लगी, सेम उसी गुड्स पे फिर से टैक्स लग रहा है, अगेन थर्ड टाइम फिर से टैक्स लग रहा है। तो जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है इसको बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट इंग्लिश में, टैक्स के ऊपर टैक्स लगना। ये समझ में आया कि टैक्स के ऊपर टैक्स कैसे लग रही थी?
मैम एक बार और।
यस मैम समझ आ गया।
कहाँ दिक्कत है? हाँ ठीक है ना बेटा, कोई बात नहीं, किसी को नहीं आया समझ में, किसी को आ रहा है। ये देखो सौ रुपए का आउटपुट बन के रेडी हुआ, आउटपुट पे देखना, ये प्रोड्यूसर है, कोई मैन्युफैक्चरर है, कोई उत्पादक है, उसने बनाया गुड्स को सौ रुपए में, टैक्स लगा दस परसेंट, तो गुड्स का प्राइस कितना हो गया? एक सौ दस। अब एक सौ दस पे फिर दस परसेंट लगा, तो और देखो यहाँ पे वो एक सौ दस पे नहीं देगा, अब वो पहले अपना प्रॉफिट भी तो जोड़ेगा जिसके पास आया। तो जब अगर वो एक सौ दस पे ही ले रहा है और टैक्स लगा रहा है तो वो कमाएगा क्या? कुछ नहीं। तो पहले वो अपना प्रॉफिट जोड़ा यहाँ पे, तो ये था एक सौ दस उसके लिए इनपुट, और डेढ़ सौ उसने रखा आउटपुट, और डेढ़ सौ पे फिर टेन परसेंट टैक्स कितना? पंद्रह रुपए। तो गुड्स की प्राइस कितनी हो गई? डेढ़ सौ और पंद्रह, एक सौ पैंसठ। अगेन फिर रिटेलर अगर उससे लेता है एक सौ पैंसठ में, तो एक सौ पैंसठ में तो बेचेगा नहीं, फिर अपना इसने प्रॉफिट ऐड किया और गुड्स का प्राइस कर दिया इसने दो सौ, फिर इस पे लगा दस परसेंट, तो ये हो गया बीस। तो गुड्स का जो प्राइस हो गया वो कितना हो गया? दो सौ बीस। ये जो आउटपुट है ना, इस पर टैक्स का वैल्यू जुड़ रहा है, सौ पे दस जुड़ा इसलिए सेलिंग प्राइस एक सौ दस, डेढ़ सौ पे पंद्रह जुड़ा टैक्स इसलिए सेलिंग प्राइस हो गई वन सिक्सटी फाइव, दो सौ पे बीस रुपए लगा इसलिए प्राइस हो गई दो सौ बीस। अब क्लियर हुआ मौसमी?
Yes ma'am.
अब देखो ये था कैस्केडिंग इफेक्ट, तो टैक्स के ऊपर टैक्स लग रहा था, लेकिन गवर्नमेंट बोलती है कि अगर हम जीएसटी लगाएँगे तो टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगी। हाउ? अब उसका एग्जाम्पल देखते हैं। किसी को भी तो ये जो, हाँ बोलो, कोई बोल,
नहीं नहीं मैम, कोई डाउट नहीं है।
गुड,
मैम मैम
हाँ बोलो।
मैम ये जो पहले फोर्टी फाइव लिखे मैम बी में मैम वो जीएसटी से पहले रह, जो कैस्केडिंग इफेक्ट बताया उसमें ऐसा रहता।
हम्म। अगर कैस्केडिंग इफेक्ट जो मैंने बताया था उस पे क्या होता, फोर्टी फाइव हंड्रेड पे कितना देते फिर अट्ठारह परसेंट, सॉरी पच्चीस हजार पे देते कितना अट्ठारह परसेंट, तो क्या हो जाता फोर्टी फाइव हंड्रेड।
तो प्राइस में वो ऐड होता जाता।
Yes ma'am.
कैस्केडिंग इफ़ेक्ट से अगर हम इसको सॉल्व करते सपोज़ तो देखो ए से स्टार्ट कर रही हूँ, बीस हज़ार का अगर अट्ठारह परसेंट करती हूँ मैं, कितना हो जाएगा? ट्वेंटी थाउज़ेंड का एटी परसेंट
छत्तीस सौ।
हाँ एक सेकेंड। तो अब देखो थर्टी सिक्स हंड्रेड हुआ तो अब देखो प्राइस कितनी हो जाती? बीस हज़ार और छत्तीस सौ कितनी हो जाती price? Twenty three six hundred. तो नेक्स्ट स्टेज पे जो टैक्स लगती ना, ये ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड तो रहता, प्लस जो बी है वो अब अपना कॉस्ट ऐड करता है इसमें, पता कितना? सपोज़ अगर वो इसको अगर लेके जा रहा है पच्चीस हज़ार पे, है ना, एक सेकेंड, ये हो गया फिफ्टी फोर हंड्रेड। और यहाँ पे अब सोचो वो फिर ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड पे कितना लगा रहा है टैक्स? एटीन परसेंट, तो कितना लगेगा? फोर्टी फाइव हंड्रेड। तो नेक्स्ट स्टेज में क्या हो जाता, ये ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड यहाँ पे प्लस फोर्टी फाइव हंड्रेड हो जाता, करो उसमें plus forty five hundred,
Ma'am twenty nine five hundred.
ये twenty nine five hundred price हो गया इनपुट। तो अब वो उनतीस पाँच सौ में थोड़ी नहीं बेचता, इतने में खरीदा और ये टैक्स जुड़ के प्राइस इतनी हो गई उसके लिए। तो सपोज़ वो इसमें दो हजार डालता या तीन हजार डालता, अपना इनपुट डालता, चलो अपन पाँच सौ डालते हैं, उसका इनपुट सबसे कम भी डालते हैं, तो भी अब उसके लिए प्राइस कितनी हो गई इस पे? तीस हजार। तो देखो ये जो प्राइस बढ़ते जा रही है, ये जो तीस हजार हुई, तो देखो टैक्स बार बार पे कर रहे हैं कि नहीं गवर्नमेंट को। और यहाँ पे देखो इसका प्रॉफिट मार्जिन देखो कितना कम है, और यहाँ इसका प्रॉफिट मार्जिन देखो ज्यादा हुआ कि नहीं हुआ। जो चीज इसको पच्चीस पच्चीस हजार नौ सौ में पड़ी, अब यहाँ पे चीज कितने में पड़ रही है इसको देखो, पच्चीस हजार नौ सौ में पड़ रही थी और अब कितने में पड़ रही है? उनतीस पाँच सौ। तो कितने का डिफरेंस आया बताओ? चार हजार का आया कि नहीं आया डिफरेंस? कोई डाउट है?
मैम यहाँ पे पच्चीस हजार का एटीन परसेंट क्यों निकाले ma'am? Four thousand five hundred जो आया है मैम, जो ट्वेंटी थ्री सिक्स हंड्रेड है मैम, तो उसका एटीन परसेंट निकालना चाहिए ना।
क्यों? जो सपोज़ आप मार्केट में जाइए।